हमारे एग्जाम के अंदर आएगा और ये ओवरहेड एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट रहेगा। मैंने एक छोटा सा फॉर्मेट बना रखा है, इसमें क्या लिखना है नहीं लिखना उसकी हम बाद में बात करेंगे। पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि मशीनरी के अंदर जब ये चैप्टर करेंगे तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए इस चैप्टर में कौन-कौन से कीवर्ड्स यूज किए जाएंगे, जिसका मतलब ये होता है अगर वो वर्ड्स पता चल जाता है तो हमें क्वेश्चन को समझने में क्या होता है, आसानी होता है। एक तो मैंने बताया अगर कोई मशीनरी मेरे मान लेते हैं कि मैं किसी बिल्डिंग के अंदर मशीनरी को अगर रखता हूं तो उस मशीनरी के ऊपर पहले बहुत सारे खर्चे होते हैं। उस खर्चे को बताए क्या क्या खर्चा हो सकता है। उस मशीनरी को जहां रखा गया तो अंधेरे में तो होगा नहीं, लाइट का खर्चा, जब मशीनरी चलेगा तो उसके ऊपर पावर का खर्चा, जिस हिस्से में मशीनरी रखा गया है उसका रेंट, अब उस मशीन को देख रेख करने के लिए जो सैलरी दिया जाएगा सुपरवाइजर को, उस मशीनरी के लिए रिपेयर का खर्चा हो सकता है, मशीनरी को मैंने इंश्योरेंस करवाया है ये खर्चा हो सकता है, मशीनरी का आपका डेप्रीशिएशन है खर्चा हो सकता है, और भी खर्चे हो सकते हैं जैसे कि मशीनरी को मैंने लुब्रिकेंट ऑयल वगैरह, लु-, लुब्रिकेंट क्या होता है, जैसे कॉटन हो गया उसको रिपेयर करते रहते हैं, साफ सफाई देखा होगा आपने, मशीन को वो करते रहते हैं, फैक्ट्री के अंदर ज्यादा होता है ये। तो ये सारे मशीनरी के ऊपर बेसिकली खर्चे हैं। तो हमें machine hour rate में क्या सीखना है, अगर मान लो मेरा, हमें पता करना है कि भाई जब मैं इस मशीनरी को चलाता हूं तो वन आवर में, वन आवर में क्या कॉस्ट आएगा, उसी के हिसाब से हम किसी प्रोडक्ट का कीमत निकाल पाएंगे। सपोज करो मेरे मशीनरी चलने पे एक घंटे में तीन रुपए का खर्चा बैठता है और मेरा जो मार्कर है वो मार्कर एक घंटे में एक मार्कर बनाता है मेरा मशीनरी, तो मैं इसका कॉस्ट इजीली जस्टिफाई कर पाऊंगा। कैसे? मान लो मुझे बनाने का खर्चा आ रहा है पांच रुपए, तीन रुपए तो मशीनरी का ही लग रहा है इस पे, तो कितने का कॉस्ट हो गया मेरे लिए, पांच और तीन आठ रुपए। तो बेसिकली machine hour rate निकालने का हमारा मेन पर्पस है, जब कभी कॉस्ट, अ, प्रोडक्ट बनाएंगे तो एक घंटे में कितने प्रोडक्ट निकला और एक घंटे में कितना खर्चा आया, उसको डिवाइड करके एक्चुअल कॉस्ट निकाल पाए। तो सबसे पहले हमने इसमें एक कंपोनेंट समझा, खर्चे। अब ये खर्चे ना दो टाइप के हैं, अगर मैं यहाँ एक्सप्लेन करूं तो दो टाइप के कौन-कौन से हैं। कुछ खर्चे ऐसे खर्चे हैं जो कि फिक्स है, आपको मशीन चलाओ चाहे ना चलाओ वो खर्चा तो होना ही है। और कुछ खर्चे यहाँ पे मैंने ऐसे लिखे हुए हैं जो कि मशीनरी चलाओगे तभी वो खर्चा होगा, यानी वेरिएबल। तो जो खर्चे फिक्स हैं उसे मैं बोलूंगा स्टैंडिंग चार्ज। स्टैंडिंग चार्ज का मतलब मशीन को रहने दो, वहां खड़ा रहने दो, आपका खर्चा आएगा। और कुछ खर्चे ऐसे हैं जब चलेगा तभी आएगा। अब देखते हैं लाइट।
ये मशीनरी का स्टैंडिंग चार्ज है, क्योंकि अंधेरे में नहीं रहेगा, लाइट जलेगा तो उसकी रोशनी आएगी आएगी। पावर, ये स्टैंडिंग चार्ज नहीं है, चलाओगे तो बिजली का बिल आएगा, नहीं चलाओगे तो नहीं आएगा। रेंट, ये फिक्स चार्ज है, स्टैंडिंग चार्ज है, क्योंकि आपको किराया तो देना पड़ेगा इसके लिए। सुपरवाइजर का सैलरी, ये भी सैलरी लेगा, आप मशीन चलाओ मत चलाओ, सुपरवाइजर की सैलरी तो देनी ही पड़ेगी। रिपेयर रनिंग चार्ज है, जब चलेगा तो रिपेयर होगा हमारा। इसके बाद इंश्योरेंस, बताओ, स्टैंडिंग यानी फिक्स है, आप मशीनरी का एक बार में इंश्योरेंस कराते हो, आप उसको यूज करो चाहे मत करो। डेप्रीशिएशन, ये दोनों हो सकता है, रनिंग भी और फिक्स भी। अगर बोलते हो कि भाई जितना रनिंग होगा उसके अकॉर्डिंग निकालेंगे, लेकिन MAXIMUM केस में एक फिक्स रेट होता है हमारा, तो फिक्स हम मानेंगे, ठीक है। तो ये हमारे दो तरीके के खर्चे हैं। अब जितने भी खर्चे निकलेंगे हमारे, टोटल जो भी एक्सपेंस निकलेगा मेरा, टोटल एक्सपेंस, टोटल एक्सपेंस जो भी आएगा, मान लेते हैं कि पचास हजार हमारा खर्चा आया, तो मैं एक घंटे का खर्चा कैसे निकालूं? तो मुझे यह भी तो पता चले कि टोटल खर्चा जो है वो कितने टाइम का है। मैंने बोला सपोज करो ये जो टोटल एक्सपेंस है वो है वन ईयर का, ठीक है ना। अगर मैंने बोला कि भाई टोटल एक्सपेंस जो है वन ईयर का, तो अब एक घंटे का बताओ कितना खर्चा होगा, तो आप ये भी तो जानोगे कि सर एक साल में कितने घंटे मशीनरी चला, ये भी पता होना चाहिए। मैंने बोला सपोज करो एक साल में घंटे मशीनरी की बात करूं तो दस हजार घंटे मशीनरी चलता है एक साल के अंदर रन टाइम, तो पचास हजार खर्चा हो रहा है, दस हजार घंटे चल रहे हैं, तो आपका एक घंटे का खर्चा क्या आ गया, पांच रुपए। तो पर आवर क्या आ गया हमारा, मशीन पर आवर पांच रुपए। तो क्वेश्चन में सिंपली यही है कि हमें पूरा टोटल खर्चा निकालना है और उसको डिवाइड कर देना है मशीन आवर से, टोटल आवर से, तो एक आवर का खर्चा आ जाएगा। लेकिन जो ये आवर है ना, ये होना चाहिए प्रोडक्टिव आवर, प्रोडक्टिव आवर। अब सर ये प्रोडक्टिव आवर की डेफिनेशन देखें तो मैं आवर की बात करूं तो आवर ना दो तरीके के होंगे हमारे पास। सर दो तरीके के कौन कौन से आवर होंगे? एक होगा हमारा प्रोडक्टिव आवर, एक तो टोटल आवर होगा, एक होगा आपका एचआर लिख रहा हूं मैं आवर को, एक होगा आपका सेटअप टाइम, सेटअप आवर या सेटअप टाइम, एक होगा आपका रिपेयर का टाइम, और लास्ट में एक आवर निकालेंगे हम प्रोडक्टिव आवर। मैंने एक्सप्लेन कर दिया, बाकी नॉर्मली आपको समझ में आ जाएगा। टोटल टाइम का मतलब कैसे निकालते हैं टोटल टाइम। मैंने कहा कि मेरे एक साल में 300 दिन मशीनरी चलेगा, एक दिन में आठ घंटे मशीनरी काम करेगा, तो बताओ टोटल टाइम क्या होगा? पूरे साल में कितने दिन मशीनरी चलाऊँगा? तीन सौ दिन। और एक दिन में जब भी चलाता हूँ कितने घंटे चलाता हूँ? तो टोटल टाइम कितना चलेगा मशीनरी? बड़ा ही आसान आपका आंसर आया सर चौबीस घंटे, चौबीस सौ घंटे चलेगा। लेकिन क्या ये चौबीस सौ घंटे में सामान बनता ही रहेगा? ऐसा नहीं है। कुछ घंटे तो ऐसे होंगे जबकि मशीनरी खाली चल रहा होगा, कुछ घंटे तो ऐसे होंगे जब मशीनरी में रिपेयर हो रहा होगा। तो एक आ गया मेरा सेटअप टाइम। तो सेटअप टाइम पहले एक्सप्लेन करता हूं ये होता क्या है। अब मैं एक सिंपल सा एग्जांपल दिखाऊं आपको, अगर बताऊं बाइक <coughs> तो आप सबने इस तरीके का देखा होगा किसी को करते हुए। जब मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग आप उठते हो तो जब बाइक आपके स्ट्रीट से या कोई चलाता है तो वो क्या करता है, बाइक को चला के थोड़ी देर छोड़ देता है। ऐसा नहीं कि एकदम से चला के चले जाता है। और कुछ पर्सन ऐसे करते हैं बाइक को चलाएँगे और बिल्कुल धीरे धीरे स्पीड में जाएँगे, कम से कम एक से दो किलोमीटर तक। उसके पीछे कारण है क्योंकि मशीनरी पूरी रात बंद रहता है और एकदम से उसके अंदर पावर देंगे तो उसके इंजन के ऊपर क्या होगा, फर्क पड़ेगा, जिससे हमारा इंजन जल्दी से जल्दी खराब हो सकता है। तो अब देखो जो वो टाइम है अर्ली मॉर्निंग का स्टार्टअप का, उसे बोलेंगे सेटअप टाइम, यानी हम उसको एक तरीके से सेट कर रहे हैं अपने बाइक के इंजन को ताकि वो अच्छे से चल पाए। तो दो कंडीशन है, एक तो पर्सन ने क्या करा भाई, कुछ काम करना है, काम कर रहा है, बाइक स्टार्ट कर दिया, स्कूटर स्टार्ट कर दिया और स्टार्ट करके छोड़ दिया उसने और वो अपना चल रहा है, और पाँच मिनट तक उसने वेट किया, दो मिनट तीन मिनट, इंजन गर्म हो गया, फिर वो अपना लेके गया अपने ऑफिस तक। तो जो उस पर्सन ने बाइक को स्टार्ट करके छोड़ा, तो मुझे आप बताएँ क्या उस टाइम पे बाइक चल रहा था? नहीं चल रहा था, यानी उसके अंदर रनिंग नहीं हो रहा था। लेकिन क्या पेट्रोल जल रहा था उसमें? जल रहा था पेट्रोल। तो दूसरा, कुछ पर्सन कहते हैं भाई ऑफिस जाना है तो स्टार्ट किया और वेट नहीं किया, बैठ गए और धीरे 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 लेके गए दो किलोमीटर तक एटलीस्ट। तो क्या उस टाइम पे भी बाइक को सेटअप किया जा रहा है? बिल्कुल किया जा रहा है, लेकिन उस टाइम पे भी डीजल यूज हो रहा है नहीं हो रहा, पेट्रोल यूज हो रहा है नहीं हो रहा? हो रहा है बिल्कुल पेट्रोल यूज। तो सेटअप टाइम के टाइम पे देखो दो पार्ट बताए, एक सेटअप टाइम कर रहा था तो कुछ हमारा आउटपुट नहीं आ रहा था, चल नहीं रहा था मेरा बाइक, एक सेटअप टाइम में चल रहा है। तो सेटअप टाइम आपका प्रोडक्टिव हो सकता है, अनप्रोडक्टिव हो सकता है। ऑफिस में क्या आएगा, सुबह सुबह सारे वर्कर आ गए आठ नौ बजे, सबने मशीन चलाई, मशीन चलना स्टार्ट हुआ, मशीन चल रहा है चल रहा है चल रहा है, बोला पांच मिनट रुक जाओ भाई, पूजा वूजा किया उसके बाद करेंगे, तो दस पंद्रह मिनट मशीन चला। अगर पंद्रह पंद्रह मिनट भी चला आपका तो चार दिन में एक घंटे चला। क्या उस एक घंटे में उसने कोई चीज, उसमें कोई सामान बनाया? नहीं बनाया। तो वो जो पंद्रह पंद्रह मिनट डेली का था, चार दिन में एक घंटे में कन्वर्ट हुआ, तो उस ड्यूरेशन में कोई प्रोडक्शन हुआ या नहीं हुआ? तो उसे बोलेंगे सेटअप टाइम है लेकिन प्रोडक्टिव नहीं है। समझ में आ रहा है ना? लेकिन अब भाई बहुत प्रेशराइज है, दिवाली आ रहा है, फटाफट से काम हमें करना है, फटाफट मशीन चलाया, सामान डाल दिया। लेकिन हम हर बार डालते हैं 100 किलो सामान, अब 5 किलो डाला है, भाई धीरे धीरे निकलेगा ना, अब स्टार्टिंग है तो डेली का यही है, तो वो भी सेटअप टाइम है स्टार्टिंग में जब कम डाल रहे हैं, लेकिन उस टाइम पे क्या प्रोडक्शन हो रहा है आपका, हो रहा है। तो सेटअप टाइम आपका दोनों हो सकता है, ये आपका हो सकता है अनप्रोडक्टिव आवर, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, और ये हो सकता है आपका प्रोडक्टिव आवर। समझ में आई आपको बात? तो सेटअप टाइम क्या होता है क्वेश्चन में देगा तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, सर ये क्या दे दिया, नई बात है इसने। तो सेटअप टाइम वो टाइम होता है जिस टाइम पे उसका प्रोडक्शन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। रिपेयर टाइम, और बताओ जब सेटअप टाइम होगा तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी पावर यूज तो होना कंफर्म है, वो होगा ही होगा। रिपेयर का टाइम, अब रिपेयर के टाइम पे जनरली जब रिपेयर होता है तो प्रोडक्शन नहीं होता, आपने देखा होगा रिपेयर के टाइम पे प्रोडक्शन होगा या नहीं होगा, नहीं होगा। लेकिन कई बार हो भी सकता है, वो हमें एग्जामिनर बताएगा। लेकिन 99% केस में क्या होगा, रिपेयर कैसे करते हैं, सारा मशीनरी वगैरह बंद कर दिया, साफ सफाई किया, पूरा खोल के फिर रिपेयर कर रहे हैं। मशीनरी उस टाइम पे भी डे तो 8 दिन, एक दिन तो है ना, 8 घंटे तो गिन लिए, लेकिन उस टाइम पे क्या प्रोडक्शन हो रहा है हमारा, नहीं हो रहा प्रोडक्शन। लेकिन हाँ ये पॉसिबल है, रिपेयर के टाइम पे मशीनरी चल भी सकता है और नहीं भी चल सकता। सेटअप टाइम पे तो चलेगा ही चलेगा, लेकिन प्रोडक्शन हो भी सकता है और नहीं। रिपेयर के टाइम पे मशीन चल भी सकता है, नहीं चल सकता है। जैसे कि कुछ चीजें ऐसी है जो कि पहले भाई चला के दिखाओ, चल रहा है, उसने चलते चलते ठीक कर दिया, देखा होगा आपने, जब चलते चलते ठीक कर दिया तो उस टाइम पे प्रोडक्शन तो नहीं होगा, लेकिन उस टाइम पे हमारा वो मशीन में इलेक्ट्रिसिटी जा रहा होगा। और कई बार होता है भाई बंद करो तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाएगा। तो ये वाला जो मशीनरी को आपको MAXIMUM पार्ट में मानना है अनप्रोडक्टिव आवर, ठीक है ना। आपको क्लियर हुआ यहां तक? हमारे पास क्या टोटल टाइम कैसे निकलेगा, पूरे साल में दे रखा होगा उसके हिसाब से कर लेंगे। सेटअप टाइम क्या होता है, प्रोडक्टिव भी हो सकता है, अनप्रोडक्टिव भी हो सकता है। एक है हमारा टोटल प्रोडक्टिव आवर। तो टोटल प्रोडक्टिव आवर या प्रोडक्टिव आवर कैसे निकालते हैं, हमें टोटल टाइम लेना है, उसमें से जिस टाइम में कोई काम, अ, मशीनरी चला या ना चला इससे मैटर नहीं है, वो टाइम जिसके अंदर हमारा प्रोडक्शन हुआ ही नहीं उसको निकाल के बाहर कर दो। सपोज करो मैंने बोला कि भाई 2400 घंटे में 300 घंटे तो ऐसे आवर हैं जिस टाइम पे हमारा सेटअप लगता है पूरे साल में। डेली का एक घंटा तो मशीनरी ऐसे चलता है जिस टाइम काम ही नहीं होता, और मेरा 200 घंटे तो रिपेयर में ले जाता है। तो ये भी अनप्रोडक्टिव आवर मैं बता रहा हूं और ये भी अनप्रोडक्टिव आवर बता रहा हूं। पूरे साल के अंदर आपने मशीनरी कितने घंटे चलाए बताइए, 2400 घंटे, जिसके अंदर इसमें भी कोई प्रोडक्शन हुआ क्या, क्या इसमें कोई प्रोडक्शन हुआ क्या? तो 500 घंटे में प्रोडक्शन नहीं हुआ, तो इसका मतलब आपका प्रोडक्शन आवर जो है जिस टाइम पे आपने सिर्फ माल बनाया है वो कितने घंटे है, समझ में आ रहा है आपको बात? तो आपको खर्चे को किससे डिवाइड करना है? प्रोडक्टिव आवर से, यानी आपको टोटल आवर में से कुछ माइनस करना पड़ सकता है। सपोज करो मैं देता ये 300 घंटे प्रोडक्टिव आवर है, मैं देता 300 घंटे प्रोडक्टिव आवर है, तो टोटल कितने थे? 2400। 2400 में से 300 प्रोडक्टिव है, ये तो जुड़ा हुआ ही है भाई टोटल में, बस अनप्रोडक्टिव क्या है ये। तो इस केस में हमारा प्रोडक्टिव आवर क्या होता? 2400 माइनस 200 यानी 2200 घंटे क्या माने जाते? प्रोडक्टिव आवर। तो अभी हमने कुछ खर्चे देखे और उस खर्चे के दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक होता है हमारा फिक्स और एक क्या होता है वेरिएबल या रनिंग और स्टैंडिंग के नाम से जानते हैं। आवर कितने तरीके के हैं? प्रोडक्टिव, अनप्रोडक्टिव। अब देखो थर्ड इसके अंदर आएगा, सबसे जो स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, पावर का यूसेज कैसे किया जाएगा। पावर बोलेगा वो, मैं कुछ एग्जांपल दूँगा आप उसका मुझे जवाब देना। पावर का बोलेगा एक घंटे में पाँच यूनिट खत्म होंगे, तो इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं है। जब भी मैं एसी खरीदने जाता हूँ तो सबसे पहले पूछता हूँ भाई एक घंटे में कितने यूनिट जलेंगे बताओ, उसके हिसाब से मैं अपना बजट बनाऊँगा, क्योंकि आज के टाइम पे मशीनरी से ज्यादा बिजली का बिल का भी ध्यान देना पड़ता है। तो मान लो बिजली आ, उस मशीनरी पे एक घंटे में पाँच यूनिट लगेंगे और एक यूनिट मुझे एक रुपए का पड़ता है, तो बताओ एक घंटे में कितने रुपए मेरा खर्चा आएगा? पाँच रुपए। बड़ा ही आसान है भाई, एक घंटे में कितने यूनिट जलेंगे? पाँच, और एक यूनिट पे मुझे बिजली एनडीपीएल वाले को कितना पेमेंट करना पड़ता है? एक रुपया। तो पाँच यूनिट जल गए और एक एक रुपए करके कितने यूनिट पेमेंट कर दूँगा मैं? पाँच रुपए पेमेंट। तो टोटल कितना गया? पाँच रुपए। तो ऐसे भी मैं बोल सकता हूँ एक घंटे में ना आपके चार यूनिट जलेंगे और बीस पैसे यूनिट है, तो बताओ एक घंटे में कितने यूनिट आपका यूटिलाइज होगा? चार, और बीस पैसे यूनिट है तो बताओ कितने लगेंगे? चार मल्टीप्लाई पॉइंट टू, तो कितने हो गए? अस्सी पैसे खर्च होंगे। आप ये मत समझना कि इतना कम कैसे हो रहा है, उस पर ध्यान मत दो, जो कैलकुलेशन है कैलकुलेशन पे रहना है। दूसरा पॉइंट पता है मैं कैसे पूछ सकता हूँ? मैंने बोला जी हम ना आपको एक घंटे के अंदर ना दस यूनिट यूज होंगे, ठीक है, दस यूनिट यूज होंगे। अब मैं अगर बता दूँ कि एक घंटे का एक यूनिट का एक रुपए है, एक घंटे में कितने यूनिट यूज होंगे हमारे? दस यूनिट। अगर मैं आपको बता दूँ कि एक यूनिट एक रुपए का है तो आप इजीली आंसर दे दोगे कि दस रुपए है। लेकिन अब मैं यूनिट का रेट भी नहीं बताऊँगा, मैं बोलूँगा सौ यूनिट जलेंगे तो बीस रुपए देने होंगे। मैंने बोले कि अगर आप सौ यूनिट यूज करोगे तो देने कितने होंगे, तो एक यूनिट का रेट निकाल सकते हो, कितने होंगे? सौ डिवाइडेड बाय बीस, या ठीक है, या बीस डिवाइडेड बाय सौ, पहले डिसाइड करो।
मैं दोबारा रिपीट करता हूं, एक, हाँ बिल्कुल आपका देखो बीस रुपए मैं दूँगा कितने यूनिट यूज करने के बाद, सौ यूनिट। तो अगर बोलते हो एक यूनिट का पाँच है तो सौ यूनिट में तो पाँच सौ हो जाना चाहिए भाई। तो अगर आप बीस रुपए का पेमेंट कर रहे हो और सौ यूनिट यूज कर रहे हो तो डिवाइड करिए ना आप, तो कितने पैसे आ गए। तो यहाँ पे क्या था, आपको निकालना पड़ा यूनिट बीस पैसे, और आपका एक घंटे में कितने यूनिट जल रहा है, दस। तो दस के अंदर एक यूनिट का खर्चा कितना आ रहा है, बीस पैसे। तो इजीली हम दो रुपए निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक पावर के ऊपर डिस्टेंस डिफरेंस रहेगा। एक और बात मैं बताऊँ, डेप्रीशिएशन, क्योंकि फाइनल ईयर तक बच्चे आते आते भूल जाते हैं कि सर डेप्रीशिएशन का रेट ना दे रखा हो तो कैसे निकाला जाता है। विदाउट रेट में हम क्या करते हैं, सबसे पहले कॉस्ट लेते हैं और इसमें प्लस करते हैं इंस्टॉलेशन चार्ज, माइनस करते हैं scrap divided by useful life या एस्टिमेटेड, जो भी कुछ भी अलग अलग जगह अलग अलग वर्ड है, यूजफुल लाइफ, और बस ये आता है डेप्रीशिएशन। और हमेशा याद रखना ये डेप्रीशिएशन जो निकल के आता है वो एक साल का होता है हमारा, ठीक है ना, वो कितना होगा, एक साल का। तो कुछ पॉइंट्स मैंने डिस्कस किए, ये इस क्वेश्चन में आएगा, अभी हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे। यहां तक क्लियर है। चलिए अब आप एक है आपका स्टैंडिंग चार्ज, एक है आपका रनिंग चार्ज। स्टैंडिंग चार्ज मतलब फिक्स चार्ज और रनिंग चार्ज मतलब वेरिएबल चार्ज, ठीक है, वेरिएबल चार्ज। चलिए अब स्टैंडिंग चार्ज में अब मुझे मैंने कुछ एग्जांपल दिया, वही चीज मैं लिखूँगा। स्टैंडिंग चार्ज में हो सकता है रेंट। अब यहाँ एक डिटेल का कॉलम है, एक पर आवर, तो ऊपर वाले को डिटेल में रखूँगा, फिर पर आवर इकट्ठा ही कर दूँगा टोटल में। तो पहले एक रेंट इधर लिख लिया, रेंट के बाद क्या हो सकता है, सैलरी इस साइड लिखा, फिर क्या हो सकता है हमारा इंश्योरेंस इधर लिख लिया हमने, और क्या हो सकता है हमारा सुपरवाइजर सैलरी, सैलरी इसे हमने यहाँ लिख लिया। बताओ कोई डाउट है क्या? और भी बड़े सारे हो सकते हैं खर्चे जो कि आपको देखते ही समझ में आ जाएगा, लाइटिंग चार्ज भी हो सकता है। तो हमने क्या करना है, पहले इसको टोटल करना है, इस वाले पे तो कॉलम नहीं रखते, ठीक है ना, इसको टोटल करेंगे और इस टोटल को अगर हमें पर आवर निकालना है तो इस टोटल को हमें टोटल को डिवाइड कर देना पड़ेगा प्रोडक्टिव आवर से। मैंने थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म यूज किया है। टोटल को डिवाइड किससे कर देंगे, तो एक घंटे का आ जाएगा, वो इस कॉलम में इसके सामने लिख देंगे। मैं अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन करूँगा तो देखना आप। रनिंग वाले को ना हम सीधा पर आवर ही निकाल देंगे, क्योंकि रनिंग वाले के अंदर पर आवर निकालना इजी रहेगा।
फिक्स वाले के अंदर तो भाई पाँच हजार है, रनिंग वाले का ऐसा भी हो सकता है क्वेश्चन में देखिए भाई दस रुपए घंटे है, तो मैं क्यों चक्कर में पड़ू, पहले टोटल करूँ फिर दस रुपए पर घंटे बोल ही दिया है तो भाई पर आवर दे रहा है। तो रनिंग वाले में आपको डायरेक्टली इस कॉलम में लिखना है, जैसे कि पावर, ये यहाँ पे सॉल्व करोगे आप, सॉल्व करने के बाद जो भी आएगा आपका यहाँ पे आपने इसको लिख दिया। पावर के बाद रिपेयर, और क्या हो सकता है बताइए, रिपेयर के बाद डेप्रीशिएशन हो सकता है, बिल्कुल ये मैं वेरी वेल में रनिंग में डालूँगा। रिपेयर पावर डेप्रीशिएशन के बाद आपका ओएल हो सकता है, ये डाल दिया मैंने, ठीक है। इनफ है इतना आपको एग्जांपल देने के लिए, बाकी जब क्वेश्चन करेंगे तो पता चलेगा। अब हम इन सबको क्या करेंगे, टोटल कर देंगे। तो ये आ गया हमारा machine hour rate. बस यही करना है हमें इस क्वेश्चन के अंदर। अब होगा क्या, एक मशीन भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो फॉर्मेट समझ में आया, मैंने बहुत कम कंटेंट डाला है, लेकिन इसके अंदर और कुछ भी हो सकता है, लुब्रिकेंट ऑयल भी हो सकता है इसके अंदर, और भी कुछ जैसे कि, अ, कंज्यूमेबल स्टोर होता है, कंज्यूमेबल स्टोर, नट बोल्ट्स वगैरह, स्पेयर पार्ट्स हो गए, वो भी आ सकता है। तो आपको, अ, आपको जो लगता है, कुछ खर्चे ऐसे भी लगेंगे आपको एग्जाम के अंदर कि सर ये फिक्स भी है वेरिएबल भी है, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है कि अगर आपको लग रहा है तो आप जहाँ मर्जी डालो, फिक्स लग रहा है तो फिक्स में डालो, वेरिएबल लग रहा है तो वेरिएबल डालो, आंसर पे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन नोट जरूर देना कि सर हमें ये लगता है एज पर दिस, uh, सिचुएशन कि ये एक्सपेंस है फिक्स एक्सपेंस। मैं बोल दूं कि, uh, जो सुपरवाइजर को सैलरी दिया जाएगा टू थाउजेंड रुपीज पर आवर दिया जाएगा या two hundred rupees per hour दिया जाएगा, तब तो यहां नहीं लग रहा मुझे, तो यहाँ पे आ जाएगा, मैं यहाँ पे दूँगा, नीचे नोट दे दूँगा क्लियर कट में कि हमने यहाँ पे as per given question information supervisor salary given per hour rate, that's why I am taking in the running charge या रनिंग कॉस्ट के अंदर हमने इसको कंसीडर कर लिया है। बड़ा ही आसान है, ठीक है। तो एक बार फटाफट से आप इसको नोट करिए, तो इससे रिलेटेड एक हम इलिस्ट्रेशन भी देखेंगे। तो एक आपके बुक का क्वेश्चन ट्राई करते हैं इसी बेस पे प्रैक्टिकल। कहता है कॉस्ट ऑफ मशीन एक लाख चौदह हजार आठ सौ, ठीक है भाई, कॉस्ट ऑफ मशीन आप याद रखना, cost of machine, scrap value, इसका लाइफ, ये सिर्फ डेप्रिसिएशन निकालने के काम आएगा हमारे। तो कॉस्ट ऑफ मशीन दे रखा है, इंस्टॉलेशन चार्ज दे रखा है और एंटिसिपेटेड अनुमानित इसका लाइफ दे रखा है दस साल और रेजिडुअल वैल्यू दे रखा है पाँच हजार। तो सिंपल ये सारे जो पॉइंट्स स्टार्टिंग के बताए जा रहे हैं आपको, ये सिर्फ डेप्रीशिएशन के लिए है। तो मेरे लिए डेप्रीशिएशन निकालना बहुत आसान हो गया। कैसे निकाल लूँगा, एक लाख चौदह हजार आठ सौ का तो कॉस्ट है, प्लस में इंस्टॉलेशन चार्ज कितना है फिफ्टी फोर हंड्रेड, माइनस में स्क्रैप फाइव थाउजेंड और डिवाइडेड बाय आपका लाइफ है टेन।
Five point seven.
तो पूरे साल का मेरा डेप्रीशिएशन निकल के आ जाएगा यहाँ पे। अगर मैं कैलकुलेट करूँ
One one eight eight.
Divided by ten, आपका 11520, ठीक, ये आ गया पूरा डेप्ट, ठीक है।
Two zero ग्यारह पाँच सौ
आगे देखते हैं कंटिन्यू में क्वेश्चन में और क्या देता है। कहता है कि इसके अंदर रेंट रेट्स पर एनम 5000। अब एक बात याद रखना आप, रेंट जो होता है आपके क्वेश्चन में कई बार देगा पूरे वर्कशॉप का, कई बार देगा पर एनम। तो यहाँ पे ये नहीं बताया कि रेंट जो है वो कितने पार्टीशन का है, सिर्फ रेंट बोल दिया, तो हम मानेंगे भाई इसी मशीनरी का पूरा रेंट होगा। रेंट मतलब कौन से वाला रेंट, जहाँ पे रखा जाएगा उस मकान का किराए की बात कर रहा है ये। कई बार बोला जाएगा पूरे वर्कशॉप का हमारा किराया 5000 है और मशीनरी सिर्फ 1/4 एरिया में ही रह रहा है, तो हमें पे यहाँ पे जो रेंट लिखना पड़ेगा स्टैंडिंग चार्ज में वो पूरे 5000 नहीं लिखना पड़ेगा, हमें कितना 1/4 लिखना पड़ेगा। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं समझ रहे हो? हो सकता है भाई पूरे कमरे के अंदर एक ही मशीन है तो भाई उसी का पूरा खर्चा, हो सकता है 4 मशीन है तो हमें एक मशीन का निकालना है तो 1/4 करेंगे। तो रेंट दे रखा है यहाँ पे हालांकि 12000, तो मैंने 12000 डिटेल वाले कॉलम में लिखा। रेंट के बाद अगर हम आगे देखें इसमें तो कहता है यहाँ पे इंश्योरेंस तो फिक्स है 3000, किसी को डाउट? इसके बाद कहता है रिपेयर एंड मेंटेनेंस, तो मैं रिपेयर को रनिंग कॉस्ट में डालना ज्यादा प्रेफर करूंगा, तो रिपेयर
आठ हजार छह सौ चालीस।
8640 मैंने इधर इसलिए लिखा क्योंकि मैं इसको पर एनएम वाले में लिखूंगा, या डिटेल में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो 8640, ठीक है ना। इसके बाद <laughs> रिपेयर के बाद है आपका कंज्यूमेबल स्टोर 1200, तो ये भी रनिंग में डालूंगा मैं, कंज्यूमेबल स्टोर 1200। इसके बाद है आपका टोटल प्रोडक्शन सर्विस। अब सर्विस कोई प्रोवाइड किया है, क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि सर्विस किस चीज का है, तो फिक्स भी हो सकता है वेरिएबल भी, जहां मर्जी डाल दो, आपकी इच्छा है तो मैं यहां डाल देता हूं सर्विस चार्ज, ये फिक्स होगा कुछ सर्विस 1080 का। मेरे लिए ये मैटर नहीं करता, हमारा जजमेंट मेन मैटर करेगा। मुझे कंज्यूमेबल यहां लगा तो मैं यहां डालूंगा और आपको यहां लगता है तो यहां डाल सकते हो ये। इसके बाद कहता है पावर। अब देखना पावर को क्या बोलता है, cost 5 unit per working hour. Power का जो है 5 यूनिट खर्च होंगे एक घंटे में, और खर्चा कितना आएगा पर यूनिट का 40 पैसे, तो पावर हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं आवर का। तो भाई 5 यूनिट खर्च होगा 40 पैसे, यानी एक घंटे का, सिंपली लिख दो आप पर आवर वाले में। आगे कहता है setup time non productive, setup time में कोई प्रोडक्शन नहीं होगा, तो ये कोई नई बात नहीं, आपको समझ में आ गया। और टोटल 300 घंटे काम चलेंगे आपके, और आ, एक साल में कितने घंटे होंगे, आ, आ, एक दिन में 8 घंटे, ठीक है। तो टोटल आवर निकाले क्या यहाँ पे, टोटल आवर निकालेंगे भाई 300 दिन है, आठ दिन 2400 घंटे। लेकिन क्वेश्चन बार बार बोल रहा है कि जी 400 घंटे प्रोडक्टिव आवर नहीं है सेटअप टाइम तो हमारा प्रोडक्टिव आवर कितने आ गए? तो हर किसी को डिवाइड 2000 घंटे से करना पड़ेगा हमें, ठीक है? तो मैं एक एक करके यहाँ पे निकाल लेता हूँ। सबसे पहले इसका टोटल कर लेता हूँ, बारह हजार, तीन हजार, एक हजार अस्सी, तो ये आ गया सोलह जीरो अस्सी। इसको डिवाइड कर देंगे 2000 से तो 8.04, समझ में आ रही है आपको बात? 04 यहाँ निकाल के मैंने रख लिया। इसके बाद इसका तो पर आवर नहीं पता, आपके पास कैलकुलेटर अलाउड होगा, चाहे बीकॉम में हो चाहे आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, ट्वेल्थ के बाद तो अलाउड है ही है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, हर किसी को इसको भी 2000 से डिवाइड करके इधर लिख लूँगा और इसको भी, ताकि मैं एक बार में टोटल आवर निकाल पाऊँ। तो 8640 डिवाइडेड बाय 2000 ये आ गया 4.32 और 1200 डिवाइडेड बाय 2000 ये आ गया 0.6। टोटल कर देते हैं 8, ये और कुछ रह गया क्या? मेन डेप्रीशिएशन एक रह गया। तो डेप्रीशिएशन हमारा था टोटल ग्यारह पांच सौ बीस, इसको डिवाइड करेंगे डिवाइडेड बाय 2000 तो ये आ गया पांच रुपए छिहत्तर पैसे, ठीक है। ये समझो कैसे निकाला, टोटल पूरे साल का था, एक साल में 2000 घंटे प्रोडक्टिव है, उससे डिवाइड कर दिया। अब टोटल कर लेते हैं 8.4 बीस रुपए बहत्तर पैसे। अब क्वेश्चन रेज होता है सर कई बार हमारा ना आंसर चेंज आएगा, तो आंसर क्या चेंज आएगा? हो सकता है बीस रुपए बहत्तर पैसे यानी ट्वेंटी रुपीज सेवेंटी टू पैसे की जगह पे सेवेंटी रुपीज ट्वेंटी थ्री आ जाए, ट्वेंटी फोर आ जाए, ट्वेंटी आपका seventy, sorry seventy two, seventy three, seventy four, ऐसा भी हो सकता है कि सेवेंटी। तो आप पाँच पैसे तक का, चार से पाँच पैसे तक का अगर डिफरेंस आ रहा हो, मैं पैसे बोल रहा हूं रुपए नहीं बोल रहा, ध्यान रखना, तो चार से पाँच पैसे तक का डिफरेंस आ रहा हो तो कहीं ना कहीं जायज आंसर हो सकता है, वो फ्रिक्शन की वजह से होगा। लेकिन अगर मेरा आता 20.612 तो 10 पैसे का डिफरेंस आ गया। अब देखो अगर मैं 6 पैसे को बोलूं कोई बात नहीं, तो 6 पैसे का तो एक आइटम ही है यहाँ पे, तो उसमें ये भी एरर हो सकता है, ये भूल गए और आप सोचो कि कोई दिक्कत नहीं यार, यहाँ पे तो थोड़ा बहुत फर्क चल रहा है, लेकिन आपका आंसर क्या है, जेन्युइनली गलत। तो चार से पाँच पैसे का डिफरेंसेस में आप अपने आप को थोड़ा कहना कि ठीक है, अदरवाइज हमेशा क्या रहेगा आपका आंसर नियर अबाउट एक या दो पैसे का डिफरेंस रहेगा। क्लियर आपको? तो अब एक हमने कौन सा इलस्ट्रेशन किया आपके बुक का 5.7, तो इसे नोट करिए। ये था हमारा एक practical example machine hour rate का, ठीक है।